शास्त्र कहता है जानकार कहते हैं कि आपके घर में एक तुलसी का पौधा जरूर होना चाहिए तो आप बात करते हैं दिव्यक गुनों से भरपूर तुलसी की तुलसी का बहुत ही धार्मिक महत्व है इसको ना सिर्फ पवित्र माना जाता है बलकि अगर विज्ञानिक दृष्टी से बात करें तो तुलसी में कई गुन होते हैं हम आपको बताते हैं तुलसी उपासना की सर्वोत्तम विधी आकिर क्या है जिससे आपके जीवन में आपाएगी सुक्सम्रुथी सनातन धर्म में तुलसी के महिमा अप्रम पार माने गई है एक ऐसा ओशधिये पौधा है तुलसी जो घर-घर में मौजूद है और कोई भी पूजा तुलसी के मौजूदगी के बिना पूरी नहीं हो सकती तुलसी का ब्रक्ष लगावें लगा करके उसमें जो है थोड़े से दूद से असनान करा दे उसके बाद जल से असनान करावें गंगा जल हो तो गंगा जल से असनान करावें और उसके बाद लगाने के बाद उसमें कलावा आदिक जरूर बांदे हलका से और वहां पर एक दीपक रख करके तुलसी जी का विश्न रूप लक्षमी रूप ध्यान करते हुए उनकी प्रार्थना करें कि आज से आप मेरे घर में आप निवास करें यदि घर में लगाते हैं तब भी उसी तरह से लक्षमी यूम विश्नु का आराधना करते हुए उसको जो है लगा में अगर आप भी तुलसी माता से सौभागय का वर्दान पाना चाहते हैं तो उन्हें सस्थ सम्मान अपने घर में विराजमान करवाएं तुलसी का पौधा किसी भी ब्रिहस्पतिवार को लगा सकते हैं तुलसी का पौधा घर या आंगन के बीच में लगाना चाहिए अपने सोने के कमरे की बालकनी में भी लगा सकते हैं तुलसी का पौधा सुबह तुलशी के पोधे में जल डाल कर उसके परिक्रमा करने चाहिए शामको तुलशी के पोधे के नीचे घी का दीपक जलाना उत्तम होता है तुलशी के पत्ते हमेशा प्राता काल में ही तोड़े जाने चाहिए भगवान विश्णु और इनके अतारों को तुल्ची दल जरूर अर्पित करें भूल कर भी भगवान गणेश और माद दुर्गा को तुल्ची अर्पित न करें तुल्ची के पत्ते कभी बासी नहीं होते पुराने पत्तों को पूजा में प्रचयोग किया जा सकता है तुल्सी के बिना भगवान विष्णों की कोई भी पूजा पूरी नहीं मानी जाती है ऐसा माना जाता है कि जिन घरों में तुल्सी का पौधा लगाया जाता है वहां सुख, शान्ति और सम्रिधी आती है और आसपास का वातावरण भी शुद्ध हो जाता है धर्म शास्त्रों में कहा गया है कि तुल्सी के पौधे के दर्शन मात्र से सभी पापों का नाश हो जाता है तो आप भी दैविये कृपा दिलाने वाले इन पौधों का लाब उठाएं और अपने जीवन को मंगल मैं बनाएं